Hello student, myself SHAILESH KUMAR MAURYA और आज हम अपनी बुक n.Avasthi के क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ को फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आज हम करेंगे आपके n.Avasthi बुक के atomic structure वाले लेसन से क्वेश्चन 71 से फर्दर प्रोसीड करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं n.Avasthi बुक का एडिशन ट्वेल्थ यूज़ कर रहा हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो इस ग्रुप को आप ज्वाइन कर लो। इस पर काफ़ी इंपॉर्टेंट मटेरियल्स आपके लिए अवेलेबल है और अगर आपको कोई पर्सनल क्वेरी तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके वहाँ पे डाउट पूछ सकते हो। इन दोनों के जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो उसको आप ज़रूर चेक करना। ठीक है, चलो आप वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 71, देखो क्वेश्चन 71 कहता है radiation corresponding to the transition n equal four to n equal two in hydrogen atom falls on a metal जिसका वर्क फंक्शन आपको दे रखा है 2.5 electron volt, the maximum kinetic energy. देखो एक बात बताइए, जैसे इस तरह से कुछ ऑर्बिटल है, ठीक है, ये मान लीजिए n is equals to four है और ये n is equals to two है, तो हो क्या रहा है, फोर्थ ऑर्बिट से कोई चीज़ सेकेंड ऑर्बिट में जंप कर रही है और इस इतनी एनर्जी का ये जो डिफरेंस है ये फॉल कर रही है फिर उस मेटल पे। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि n is equals to four से n is equals to two में जब कोई चीज़ फॉल कर रही है तो इसके बीच में कितना एनर्जी निकलेगा। तो एनर्जी के जो डिफरेंस का फॉर्मूला हो जाएगा डेल्टा ई, वो आप क्या लगा दोगे, 13.6 इंटू जेड स्क्वायर, हाइड्रोजन की बात करें तो जेड वन हो जाएगा अपॉन एन स्क्वायर, तो वन अपॉन टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर माइनस वन अपॉन सिक्सटीन। इसको हम सॉल्व कर लेंगे। इसको अगर हम सॉल्व कर लेंगे तो ये क्या आ जाएगा, हमें एनर्जी का डिफरेंस मिल जाएगा, यानी कितनी एनर्जी की जो चीज़ है वो फॉल कर रही है किसी गिवन मेटल पे। मान लीजिए आपने इसको सॉल्व किया और इसका आंसर आ जाता है, सपोज करिए एक्स आंसर इसका आ जाता है, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि अब ये कोई मेटल है जिसके ऊपर ये एक्स एनर्जी फॉल कर रही है। अब इस मेटल का आपको वर्क फंक्शन दे रखा है, वर्क फंक्शन इस मेटल का कितना दे रखा है, वर्क फंक्शन दे रखा है 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो अब सिंपल सा लगाना है, energy is equals to work function plus kinetic energy, यही तो हो जाएगा आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से। एनर्जी आपने कितना फॉल करवाया है, मान लीजिए एक्स, जो आपने पीछे सॉल्व किया था, x is equals to work function कितना है 2.5 प्लस काइनेटिक एनर्जी। आपको क्वेश्चन में काइनेटिक एनर्जी बताना है तो ये कितना हो जाएगा, एक्स माइनस 2.5 हो जाएगा। आप बस इसको सॉल्व करेंगे और अगर आप सॉल्व करेंगे तो आप पाएंगे ये आ जाएगा 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जो कि हो जाएगा ऑप्शन डी में, क्योंकि किसी में दिया नहीं है, ठीक है। 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगा, तो इस हिसाब से आप कर सकते हो, ठीक है। समझा दिया, बाकी कैलकुलेशन है वो आप खुद से कर सकते हो। चलो next question, question 72, select the incorrect statement. Incorrect statement select करना है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखो पहला ही स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, बोलता है kinetic energy of photo electron does not depend upon the wavelength of incident radiation. देखो जो भी इंसिडेंट वेवलेंथ हो रही है, जो भी वेवलेंथ इंसिडेंट हो रही है, इसी पर्टिकुलर वेवलेंथ के वजह से ही तो एनर्जी है। जैसे अगर मैं बोलूँ आपसे कि आप क्या लिखते हो, H nu is equals to H nu naught plus kinetic energy, या इसी को अगर वेवलेंथ के टर्म में लिखूँ तो H C by lambda is equals to, मान लो इसको वर्क फंक्शन लिख देते हैं W naught plus kinetic energy. अब एक बात बताओ, ये जो इंसिडेंट वेवलेंथ फॉल कर रही है लैम्डा, इसी पे तो सारा खेल है। अगर ये लैम्डा ज़्यादा हो जाएगा तो एनर्जी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी। यानी सिंपल सा है, अगर आपने लैम्डा बढ़ा दिया तो काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी, और अगर आपने लैम्डा कम कर दिया तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। यानी इस पर डिपेंड तो कर ही रहा है ना, इसमें क्या कर रहा है, डज नॉट डिपेंड क्या दे रहा है, तो ये चीज़ क्या है, गलत है, और हमको गलत ही चूज़ करना था तो फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। ठीक है, next question, which of the which is the de Broglie equation. बहुत ही आसान क्वेश्चन है। डी ब्रॉगली इक्वेशन क्या होता है, lambda is equals to h upon P, या इसी को कहते हैं एच अपॉन एम वी बोलते हैं। तो अब देख लो इसी को क्या लिख सकते हैं, इसी वाले इक्वेशन को क्या लिख सकते हो, h is equals to lambda into P लिख सकते हो। H is equals to lambda into P, तो पी लैम्डा देख रहे हो फर्स्ट वाले ऑप्शन में दे रखा है, जो कि क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question 74, which of the following has the largest de Broglie wavelength all have equal velocity. तो देखो de Broglie wavelength lambda is equals to h upon m v होता है। बोल दिया भाई साहब ने वेलोसिटी बराबर लेनी है, ठीक है, हो गया। प्लैंक्स कांस्टेंट तो वैसे ही बराबर, यानी मास के ऊपर डिपेंड कर रहा है, यानी जिसका मास जितना ज़्यादा, इनवर्स रिलेशन है ना, तो उसकी डी ब्रॉगली वेवलेंथ उतनी कम, ये वाला कॉन्सेप्ट लगेगा इसमें। तो सबसे हमें पूछा सबसे हाईएस्ट किसकी डी ब्रॉगली वेवलेंथ है, तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ हाईएस्ट उसकी होगी जिसका मास सबसे कम होगा। अब जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं आप खुद ही जानो सबसे कम मास किसका है, इलेक्ट्रॉन का है, तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, next question, the de Broglie wavelength associated with a particle of mass and a velocity. Mass और वेलोसिटी दे दिया, सिंपल है, lambda is equals to h upon m v. H की वैल्यू पता ही है, मास बोल ही दिया टेन के पावर सिक्स लेना है, वेलोसिटी भी दे दिया है, तो बस इन सभी वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट करना है और इसको हमें सॉल्व कर देना। आप जैसे ही सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा six point six three into ten की पावर माइनस ट्वेंटी नाइन। बस कभी कभी इसमें हम गलती क्या करते हैं, हो सकता है यूनिट्स की गलतियां कर देते हैं, तो हमें हमेशा वैल्यू रखने से पहले यूनिट्स को चेक करना चाहिए। यूनिट सेम है तो आपका फिर कोई दिक्कत नहीं है, आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन है, आपसे तुरंत हो जाएंगे। ठीक है, next question 76, two particles A and B, for two particles A and B curves are plotted under under root of potential difference against de Broglie wavelength, which of the following is correct. तो देखो मैं आपसे एक डी ब्रॉगली वेवलेंथ का तो एक हम फॉर्मूला जानते ही हैं, lambda is equals to h upon m v, या इसी को अगर आप पोटेंशियल डिफरेंस के टर्म में लिखना चाहते हो तो फॉर्मूला होता है, इसको अच्छे से नोट कर लेना, lambda is equals to h upon under root two Q V M, ये फॉर्मूला होता है, lambda is equals to h upon under root two Q V M. यहाँ पे एच क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट, क्यू क्या है, चार्ज, जिस भी पार्टिकल का जो चार्ज है, वी क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस, एम क्या है, मास। तो ध्यान रखना h upon under root of two Q V M is equals to de Broglie wavelength, ये फॉर्मूला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, jee में तो कई बार इस पर क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे, यानी इस अगर फॉर्मूले को आप एक बार ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो आप ये पाओगे कि लैम्डा और ये जो रूट वी है इसका इनवर्स रिलेशन है आपस में। देखो ये जो लेमडा है और इसके अंदर जो वी है, ये रूट वी है, इन दोनों का इन्वर्स रिलेशन है, ठीक है। तो चलो इसको हटाते हैं। अब मैं बोलता हूँ मान लो इस पर्टिकुलर पोटेंशियल डिफरेंस पे, for a particular potential difference, अब बताइए इस पर्टिकुलर पोटेंशियल डिफरेंस पे किसकी वेवलेंथ ज़्यादा है, तो आप कह सकते हैं एक पर्टिकुलर पोटेंशियल डिफरेंस पे आप देख सकते हो यहाँ पे आ रहा है लेमडा ए और यहाँ पे आ रहा है लेमडा बी। तो इस पर्टिकुलर पोटेंशियल डिफरेंस पे आप कह सकते हो lambda B is greater than lambda A, ठीक है। और आपको पता है कि जो डी ब्रॉगली वेवलेंथ है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है मास के, जैसे इस वाले क्वेश्चन में हमने देखा था 74 वाले में। तो अगर बी की वेवलेंथ ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है कि बी का मास कम रहा होगा। तो इस तुरंत कंक्लूजन क्या लगा सकते हो कि एम बी जो होगा वो कम होगा in comparison to M A होगा। तो इस हिसाब से देखोगे तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, M A greater than M B, B option आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसको आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question 77, which of the following graph represent the variation of particle momentum with de Broglie wavelength? तो देखो lambda is inversely proportional to one upon P, तो इन दोनों के बीच में अगर आप ग्राफ प्लॉट करोगे लैम्डा वर्सेस पी में, तो एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला इस तरह का आएगा। यहाँ पे जो ऑप्शन बी में देख रहे हो ये शेप गलत है, तो इसीलिए ये ऑप्शन गलत हो जाता है, ठीक है। और वहीं पे अगर वन अपॉन पी बनाओगे तो वो कैसा हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा। वन अपॉन पी बोल दोगे तो वो कैसा शो करने लगेगा, लीनियर शो करने लगेगा। ये तो आपने बेसिक ग्राफ में पढ़ भी रखा होगा, तो इसका क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। Next question, an excited state of H atom emits a photon of wavelength lambda and return to the ground state, the principal quantum number associated, ठीक है। देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको कहता है वेवलेंथ है लेमडा, तो one upon lambda, Rydberg constant R मान लो, hydrogen atom की बात हो रही है तो जेड वन हो जाएगा, तो one upon lambda is equal to R H into Z square into one upon N one square, one upon N one square हो जाएगा, तो एन वन की जगह वन का square minus one upon N two square, तो एन स्क्वायर मान लेते हैं। बस इस इक्वेशन को हमको सॉल्व कर देना है। सिंपली कहता है, इसमें कुछ बोला नहीं है, बोला है कि मान लो किसी स्टेट एन से किसी स्टेट वन में कोई एटम आ गया, इसकी वेवलेंथ लेमडा है, तो बता दो ये एन क्या होगा in terms of Rydberg constant. तो यहाँ पे आर क्या है, रिडबर्ग कांस्टेंट, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा N square minus one upon N square into R is equals to one upon lambda, ये चीज़ हो जाएगी। तो सिंपली यहाँ से क्या आ जाएगा, अगर इसको सॉल्व कर दें हम तो, या इसको इस तरह सॉल्व कर देते हैं, देखो और सिंपल कर देते हैं, one upon lambda is equals to R into one by one minus one by N square, इस तरीके से है। तो इसको क्या लिख सकते हो, one upon lambda R is equals to one minus one by N square. इस चीज़ों को उधर लेके चले जाओ तो क्या हो जाएगा, one by N square is equals to One minus one upon lambda R, तो ये क्या हो जाएगा lambda R minus one upon lambda R is equals to one upon N square, ये आ गया। तो यहाँ से आपको दिखने लगा होगा फॉर्मूला कि एन स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो यहाँ पे अगर मैं लिख देता हूँ तो यहाँ पे कर देते हैं N square is equals to हो जाएगा मेरे पास lambda R upon lambda R minus one, ये हो जाएगा। तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसी का रूट लगा देंगे। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा, बी ऑप्शन आपको दिखेगा सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से कर सकते हो। चलो next question 79, a dye adsorb a photon of wavelength lambda and emits the same energy into two photon of wavelength lambda 1 and lambda 2, the wavelength lambda is related. आसान क्वेश्चन है, देखो कैसे करेंगे। मान लो कोई ये चीज़ है, इसने एक लैम्डा वेवलेंथ एब्जॉर्ब किया और अपने अंदर से इसको एब्जॉर्ब करने के बाद दो वेवलेंथ निकाल दिया, एक हो गया लैम्डा वन और एक हो गया लैम्डा टू। आपको इन सब में रिलेशन बताना है। आप एक बात बताइए, टोटल एनर्जी तो हमेशा कांस्टेंट रहेगी ना, जितनी एनर्जी आई थी वही तो एनर्जी निकलेगी, तो ये कॉन्सेप्ट तो लगेगा। तो टोटल एनर्जी आई कितनी, टोटल एनर्जी आई है वो है एच सी बाई लेमडा, निकली कितनी energy, H C upon lambda one plus H C upon lambda two, H C से एच सी हर जगह कैंसिल, तो वन अपॉन लेमडा की वैल्यू क्या जाएगी, lambda one plus lambda two upon lambda one lambda two. तो लेमडा की वैल्यू क्या आ जाएगी, lambda one lambda two upon lambda one plus lambda two, ये आंसर हमारा आ जाएगा। तो बी ऑप्शन देख रहे हो करेक्ट हो जाएगा। इसको याद भी रखना, डायरेक्ट आपको कई सारे एग्जाम में देखने को मिल जाता है, ठीक है। Next question, question 80, B E three plus N protons are accelerated by the same potential difference. तो देखो पोटेंशियल वाला और डी ब्रॉगली वेवलेंथ बतानी है। मान लो कि mass of proton mass of neutron के बराबर है, तो जो डी ब्रॉगली वेवलेंथ फॉर्मूला बताया था lambda is equal to H upon under root two Q V M, ठीक, ये चीज़ है। तो देखो एच तो सबके लिए कांस्टेंट है, टू भी हटा दो, बस अब हमें किसके किसके ऊपर सोचना है, यानी लेमडा जो डिपेंड करेगा हमारा वो डिपेंड करेगा one upon under root Q V M पे डिपेंड करेगा। अच्छा बोल दिया है पोटेंशियल भी सेम है तो वी भी हटा दो यहाँ से, तो यानी सिंपली अगर मैं इसको साफ साफ लिखूँ तो लेमडा जो डिपेंड करेगा वो डिपेंड करेगा अंडर रूट क्यू एम पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो यानी अगर मैं इसको थोड़ा सा लिखूँ तो ये हो जाएगा lambda of B E three plus upon lambda of proton is equals to under root में रहने दो चीज़ों को, यहाँ पे क्या आ जाएगा इनवर्स रिलेशन है, तो mass of proton, charge of proton into mass of proton upon charge on B E three plus into mass of B E three plus, ये वाला फॉर्मूला हो जाएगा। इनवर्स रिलेशन यहाँ से देख के आप इसको बना सकते हो, इस तरीके में चेंज कर देंगे। तो बस अब इसको रखना है हमको, तो इस चीज़ों को यहाँ से पहले इसको हटा देते हैं, चलो तो हम्म, तो इसको पुट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, under root of charge on proton, proton के ऊपर चार्ज मान लो वन, मास मान लो उसका one, upon charge on B E three plus, three positive charge है तो three into mass of beryllium. Beryllium का मास कितना होता है, बेरिलियम का जो मास है वो किसका मास होगा, न्यूक्लियस का ही तो मास होगा उसके, जो भी बेरिलियम का मास होगा वो न्यूक्लियस का मास होगा। तो बेरिलियम के न्यूक्लियस में आपको पता है बेरिलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, तो आपको पता है फोर बी ई नाइन बोलते हैं, यानी चार प्रोटॉन होते हैं और पांच न्यूट्रॉन होते हैं। बेरिलियम के न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, चार प्रोटॉन और पांच न्यूट्रॉन, यानी नौ चीज़ें हैं टोटल, नौ प्रोटॉन मान लो, क्योंकि यहाँ पे लिख दिया है मास ऑफ प्रोटॉन और मास ऑफ न्यूट्रॉन बराबर है, तो नाइन मास हो जाएगा उसका, तो ये चीज़ हो जाएगी उसके पास, ठीक है। तो सिंपली आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा one upon under root of twenty seven हो जाएगा, और upon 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 one upon under root twenty seven को क्या लिख सकते हैं, one upon three root three लिख सकते हैं। तो इस तरह का डी ऑप्शन दे रखा है जो कि क्या हो जाएगा हमारे लिए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो पूरा। चलो तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन आपके n.Avasthi बुक के, जिसमें हमने क्वेश्चन 71 से 80 तक डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को आप लाइक और शेयर ज़रूर करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना। So that's all for today and thank you for watching.